इन प्याजों को ज्यादा ग्रेवी की तरह नहीं पकाते हैं, हल्के हल्के प्रंग्ची से रहने देते हैं इसमें वेजी टेबल कोई भी मसाला डलेगा, हालू की और इसकी सब्जी में, इसमें कटा हुआ डलेगा इसलिए मैंने इसमें टमाटर नहीं डाले, अगर टमाटर डालती है तो सब्जी जूग जाती है और उसका तेस्ट अच्छा नहीं आता दोने के बार सब्जियों में अच्छी तरह पानी निकाल लिए ताकि सब्जिया फोड़ी बोग फ्राई हो जाए जुतने में हमारी सब्जी फ्राई हो रही है पक्रिया हल्की फुल्की उतने में हम सूखे मसालों का देख लेते हैं तो यह 1.5 चमच नमक एक चमच हंडी नमक आपक सब्जार भी लेते हैं एक चमच गनिया आगा चमच कश्मेरी लाल मिरच थोड़ा साप किचन कींग मसाला अब यह सब्जी हमारी आप देख वो तुके लिया है और मैं इसमें जीरा काली मिरची और खटाई के लिए अनारदाना डाल रहे हैं आप चाहें तो खटाई के लिए आमचूर का भी प्रयोग कर सकते हैं पर मैं आमचूर कम यूज करती हूँ इसलिए मैंने इसमें इसका परयोगती है इसको हम खोड़ी के और बूलेंगे और अब हम इन सुखें में सालो का आप देखें यह देखें यह देखें आप प्रयोगत आप देख रहे होगे सब्जी की रंग तिकना अच्छा है अब इसको इस सब्जी में पानी डालने की जुद्ध नहीं होकती है यह ऐसे ही बन जाती है अब यह हमारी सब्जी पकने वाली है और हमने इसको डखना है इसमें हलका सा पानी का शीटा जिसको बोलते हैं बस वही देखें और इसको हम जागा से जादा तीन-चार मिनट पकाएंगे इसको तीन मिनट हो गया पकते हुए इसको तीन मिनट हो गया पकते हुए चलिए देखते हैं कैसी है प्लेवर और गार्मिश के लिए यह खोड़ा सा धनिया एंड पर डाल देखेंगे और फ्लेम थोड़ा सतेज करके हलका सा भूण ले यह देखिए अच्छे से आलो भी पगड़े इसे अइसे मैंने खटाई के लिए अनारदाना डाला आप चाहें आमचूर और सब्जी बनने के बाद निम्बू का परियोग कर सकते हैं मैं टमाटर नहीं डालती तो कि टमाटर ने ग्रेवी तरह जूग जा अच्छी नहीं लगती और टेस्ट भी इसना अच्छा नहीं आता यह बिलकुल खाने पर आपको बीन्स आलो की सब्जी की तरह लगती है अब हमने फ्लेम बन कर दिया सब्जी रैड़ी है सब्जी रैड़ी है आलो भी पक चुके है और ये भी गल चुके है बटर भी गल चुके है अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई तो आप मेरी वीडियो को लाइक कीजिए जिनोंने मेरा चैनल सस्क्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं आपके लिए और नई नई वीडियो लेकर आऊं आप बनाईए खाईए अपने परिवार को खिलाईए और इंजॉय कीजिए